नमस्कार, मैं हूं अनुराग मालवीय और INH 24x7 Haribhoomi की वोट यात्रा आज पहुंची है मां रेवा और बंजर नदी के संगम mandla पर। रानी दुर्गावती के इस गढ़ में अगर हम बात करें तो इसकी पहचान वैसे तो आदिवासी बाहुल्य लोकसभा क्षेत्र की है, लेकिन इस क्षेत्र को लगातार एक केंद्रीय मंत्री ने प्रतिनिधित्व दिया है। लेकिन क्या एक केंद्रीय मंत्री के रिप्रेजेंटेशन के बावजूद mandla की स्थिति में सुधार हुआ है, ये जानने की कोशिश इसलिए भी करनी होगी क्योंकि एक दफा फिर बीजेपी ने उन्हीं को उम्मीदवार बनाया है। कांग्रेस से भी इस बार उम्मीदवार डिंडोरी से रहने वाले और साथ में अगर हम कहें तो मध्य प्रदेश सरकार के पूर्व मंत्री ओमकार सिंह मरकाम हैं। लेकिन अगर बात करें तो mandla किस मुकाम पर है, ये जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले मेहमानों से परिचय कराते हैं। भारतीय जनता पार्टी से हमारे साथ जयदत्त झा जी हैं, कांग्रेस से हम बात करें तो अभिनव चौरसिया जी हैं और महिला कांग्रेस के अध्यक्ष शकुन जंघेला जी भी हैं। भारतीय आदिवासी भारत आदिवासी पार्टी से सुरेंद्र सिंह सिरश्याम जी हैं, सपाक से आनंद कुमार ज्योतिष जी हैं और साथ में हमारे साथ हैं आम आदमी पार्टी से चंद्रगुप्त नामदेव जी। आप सभी मेहमानों का हम स्वागत करते हैं और सामने जो मौजूद हैं सम्मानीय गणमान्य, आप सबका भी स्वागत है। और शुरुआत करते हैं दावों से, यानी कि सत्ता पक्ष से और उस पक्ष से जिसके पास में लगातार दो दशक, ढाई दशक, तीन दशक तक जनता का विश्वास रहा है लोकसभा के लिए। क्या उपलब्धियां रही आपकी?
देखिए, आपने बोला पिछले दशक में विश्वास रहा है, तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि हम आठवीं बार इस लोकसभा क्षेत्र के सांसद माननीय फग्गन सिंह कुलस्ते के ऊपर भारतीय जनता पार्टी, माननीय नरेंद्र मोदी जी, जेपी नड्डा साहब, माननीय अमित शाह जी ने विश्वास किया है। और माननीय नरेंद्र मोदी जी की जो संकल्प की विकसित भारत की संकल्प यात्रा है, उस यात्रा में mandla भी सवार है। और जिस तरीके से अभी विकास में mandla में इंफ्रास्ट्रक्चर में काम हुआ है, जब से आपको बताना चाहूंगा मैं, जब से 30 साल से माननीय केंद्रीय मंत्री फग्गन सिंह कुलस्ते जी यहां सांसद है, एक सौहार्दपूर्ण वातावरण से ना किसी जाति, ना किसी धर्म, ना किसी व्यक्ति विशेष को लेके, बल्कि आदिवासियों के साथ, हमारे ओबीसी वर्ग के साथ, सामान्य वर्ग के साथ बहुत अच्छा तालमेल बना के, और बहुत हम जल जंगल जमीन के उपासक हैं, पर्यावरण को ध्यान में रखते हुए आज जिस mandla जिस मुकाम में खड़ा है, हम 95% कनेक्टिविटी जो विकास का सबसे मॉडल माना जाता है, प्रधानमंत्री सड़क से हम पंचानवे प्रतिशत गांवों को मुख्य सड़क से जोड़ चुके हैं। स्वास्थ्य के क्षेत्र में सबसे बड़ा मेडिकल कॉलेज जिसका भूमि पूजन हो चुका है, हम सफर करें मेडिकल मेडिकल साइड में, उस तरफ हमको परेशानियां हुई है, लेकिन आज हम उसका भूमि पूजन कर चुके हैं, काम चालू है। शिक्षा के क्षेत्र में हमारे पास एकलव्य स्कूल है, हमारे पास केंद्रीय विद्यालय है, हमारे पास नवोदय विद्यालय है, हमारे पास आयुर्वेद कॉलेज की घोषणा हुई है, हमारे पास मेडिकल कॉलेज है, हमारे पास सीएम राइज है, हमारे पास पीएम राइज है। नौ ब्लॉक में से आठ ब्लॉक में हमारे पास कॉलेज है। हम अगर खेती की बात करें तो हमारे पास एक लाख पचासी हजार किसान क्रेडिट कार्ड के लाभार्थी हैं। हमारा छप्पन परसेंट रकबा mandla जिले का सिंचित रकबा है। हम अगर रेल की बात करें तो छोटी लाइन से हम अमान परिवर्तन में बड़ी लाइन में परिवर्तित हुए हैं और 20 ट्रेन नैनपुर को छूते हुए आज mandla से आवागमन का साधन साधन बढ़ा है। इस तरीके अगर आप मेरे से बात करेंगे तो mandla आज 25-30 साल की अगर बहुत सारे सीनियर्स यहाँ पे बैठे हैं, mandla का परिदृश्य देखेंगे तो mandla लगातार विकास की ओर आगे बढ़ रहा है और हमें विश्वास है कि बहुत जल्दी हम माननीय सांसद जी के नेतृत्व में आठवीं बार उनको जनता विश्वास देने वाली है, mandla को और विकास की ऊंचाइयों पर लेके जाएंगे।
बहुत लंबी फहरिस्त थी और बड़ी चौंकाने वाली भी थी।
जी जी,
आप कितना सहमत हैं?
मैं एक चीज त्रुटि सुधार करना चाहूंगा। ये लगातार नहीं रहे हैं, बीच में कांग्रेस पार्टी के सांसद बसोरी मसराम जी ने साठ हजार वोटों से हराया था। और जब कांग्रेस पार्टी का सांसद यहाँ से आया था तब यहाँ पे जिस ब्रॉडगेज की आदरणीय हमारे बात कर रहे थे, वो अमान परिवर्तन काम करने का काम जो है वो कांग्रेस पार्टी के सांसद ने करवाया। जिस चुटका को लेकर के ये लोग बोलते कि ऊर्जा क्षेत्र में हम लोग आगे आ रहे हैं, वो चुटका पर्याणु परियोजना को लाने का काम बसोरी सिंह मसराम जी की यूपी टू गवर्नमेंट में हमारे द्वारा किया गया। बहुत बात हो रही थी जल जंगल जमीन के मालिक है, यहाँ से चालीस पचास किलोमीटर दूर चले जाइए, एक बसनिया नाम का गांव आएगा, जहां पर अभी एक बांध बनाने की कारपोरेट लोगों ने योजना लाई, क्योंकि कुलस्ते जी की कोई योजना होती नहीं है। योजना केंद्र सरकार की आईएएस, आईपीएस और कारपोरेट की होती है मोदी सरकार में, कुलस्ते जी की कोई योजना नहीं होती। तो एक कारपोरेट योजना आई है, यहाँ पे बसनिया में बांध बन रहा है। ज्यादा नहीं, पच्चीस तीस दिन पहले की बात है, वहां गए थे माननीय, क्या हल करा उनके समाज के आदिवासी लोगों ने भी, हमारे आदिवासी साथी यहाँ खड़े हैं वो बताएंगे। जल जंगल जमीन की बात कर रहे हैं, यही आईटीआई में एक छोटा सा काष्ठागार था, उसको कारपोरेट्स ने और वन विभाग के अधिकारियों ने बंद करवा दिया, उसको मलाजखंड पहुंचा दिया, वहां जाओ बोले। यही आईटीआई पांच किलोमीटर दूर जाएंगे, वहां पे हमने उद्योग करा, हमने विकास लगाया, एक वहां पे फैक्ट्री मिलेगी आपको, दरिया फैक्ट्री। वहां पे हर साल आंदोलन होता है, वहां पे लोकल गांव के लोग केक काटते हैं आंदोलन का कि हमको यहाँ पे रोजगार नहीं मिल रहा है। कहाँ का आदमी नौकरी कर रहा है वहां, बाहर का आदमी नौकरी कर रहा है। एक मनेरी का वाटर प्लांट की बात करी, यहाँ से जाएंगे आप सौ किलोमीटर दूर मनेरी, बोले mandla के लोगों को नौकरी मिलेगी। जाके देखिए कितने mandla के लोगों को नौकरी मिली। सच्चाई यह है भाई साहब, कुलस्ते जी के राज में शिक्षा, स्वास्थ्य, इंफ्रास्ट्रक्चर हर चीज में mandla की mandla जबलपुर रोड, आपका चैनल तो पहले भी आया है यहाँ पे, फिर तीसरी बार मेरे ख्याल से शर्म आती है हमको ऐसी बात करते हुए कि हम फिर वही बात कर रहे हैं mandla जबलपुर रोड, और आपके चैनल के माध्यम से फिर जा रहा है। एक जिला ढूंढ के बताना मेरे को देश के अंदर कहीं जहां दो दो सांसद हों और जहां ऐसी रोड बन रही हो, ये सच्चाई है। और रही बात विकास की गाथा, ठीक है, इतने ही विकास जितना उन्होंने कराया। पिछले पंचवर्षीय चुनाव हुआ था, माननीय कुलस्ते जी के भाई खड़े हुए थे, बत्तीस हजार वोट से लोकल के लोगों ने लौटाया। अभी माननीय स्वयं आए गढ़ बचाने के लिए, साढ़े नौ हजार वोट से हमारे चैन सिंह भाई ने उनको घर पहुंचाया। अब ये कौन सी बात है, कौन सा विकास है, कौन सी गाथा है जो लोकल के लोग नहीं समझ पा रहे हैं, लेकिन भाई लोग तो जान रहे हैं विकसित भारत योजना।
मैं आऊंगा दीदी आपके पास, एक एक बार सबके पास हो आऊं।
बात करें तो पहचान ही आदिवासी है इस क्षेत्र की तो, लेकिन अगर आदिवासियों के संदर्भ में की जाए तो मैंने ऐसा सुना है कि यहाँ से पलायन नहीं रुक पाता। कितनी सच्चाई है और कितना उत्थान हुआ आदिवासियों का?
सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूंगा कि आदिवासियों के साथ में कांग्रेस और भाजपा, ये दोनों ने जैसे वो दही का जो रस्सी, एक रस्सी हो तो मत ठाले। हम जब से हमारी जन्म आज तीस साल की हो गई, हमारे यहाँ एक ही ट्रेन है। ये आदिवासी लोकसभा है, हमको अगर दूसरे जिला जाना है तो हमको बस से जाना पड़ता है, वो भी मात्र एक समय बस चलता है, रात में कोई बस नहीं चलता। और स्वास्थ्य के, के संबंध में तो अभी भाई साहब बता चुके हैं कि मेडिकल कॉलेज कई वर्षों से कह रहे, सुन रहे हैं कि भाई मेडिकल कॉलेज बन रहा है। अब वो किधर बन रहा है वो आज हम जाके देखते हैं तो वो गड्ढा बस खोदे हैं। अब तक तो वो भाई कब से योजना है, वो सरकारी की योजना है, कब तक तो हो जाना था। दूसरी कंडीशन, ये नर्मदा मैया जो, जो बह रही है कल कल धारा, mandla के जो जहां से नर्मदा मैया निकली है, डिंडोरी जिला, mandla जिला होते हुए जा रही, इन लोगों को पानी नहीं मिल पा रहा है। आज भी ऐसे गांव हैं जो स्वच्छ मिशन के साथ साथ खेती बाड़ी के लिए जो पानी चाहिए, आज भी उनको पानी भी नहीं मिल पा रहा है। दूसरा है कि पिछले बार सरकार ने पैसा एक्ट के बारे से कहा था जल जंगल जमीन, आज भी mandla जिले के, mandla जिले के नौ ब्लॉक है, एट्टी नाइन, मध्य प्रदेश के एट्टी नाइन ब्लॉक से आज नौ ब्लॉक है mandla जिला में, एक भी पैसा एक्ट के तहत एक भी ग्राम सभा कोई एक भी कार्रवाई नहीं, नहीं की। अगर कार्रवाई की जाती है सभी बसनिया बांध के संबंध में, अगर पैसा एक्ट के संबंध में अगर बसनिया बांध अगर ऐसा होता तब तक बसनिया बांध में पैसा एक्ट के तहत बसनिया बांध खारिज हो जाता, पर ऐसा हुआ नहीं है।
आम आदमी पार्टी की तरफ भी आ जाते हैं। बड़ी उम्मीद थी लोगों को कि कहीं तो आम आदमी पार्टी जो है, जिस तरह से हम देख रहे हैं कि भाजपा और कांग्रेस दोनों से कहीं ना कहीं लोग परेशान हैं, आम आदमी पार्टी अपनी मौजूदगी जताती, ये भी नहीं हो पाया, थर्ड फ्रंट भी नहीं बन पाया। जब भाजपा और कांग्रेस से इतनी नाराजगी है तो जीतते यही दोनों क्यों हैं?
देखिए साहब, हमारे शीर्षस्थ जो लीडर थे उनको एक के बाद एक करके उनको एक टारगेट बना के उनको अंदर किया गया। अभी विधानसभा में हमने तैयारी करके रखी थी, ऐन वक्त पे हमारी सूची रोकी गई। कारण यही था कि जो हमारे फॉरवर्ड नेता थे, हम उनको हम उन, उनको हम लाने में असमर्थ रहे। का, कारण ये था उसका कि उनको जेल भेज दिया गया और किसी भी तरह के आरोप लगा के जेल भेजने में एक अग्रणी भूमिका निभाई गई। हमने पूरा प्रयास किया। आज भी हम बात उठाते हैं अपनी, इस उद्देश्य से उठाते हैं कि देखिए 35 साल में यदि हम अपेक्षाकृत विकास नहीं देख पा रहे हैं तो 5 साल की गारंटी कैसे दे। ठीक है, उनके शीर्षस्थ नेताओं ने गारंटी दी है उनको, लेकिन मैं जनता से कहना चाहूंगा कि वो अपनी गारंटी देते हैं तो बहुत सोच समझ के गारंटी दे। हम यह चाहते हैं कि mandla से एक सीधी कनेक्टिविटी मिले महानगरों के लिए, ताकि हमारा ग्रामीण, हमारा आदिवासी क्षेत्र का हर व्यक्ति उसका लाभ उठा सके।
और ज्यादा से ज्यादा अपने जैसे रेल की कनेक्टिविटी ज्यादा रहेगी तो निश्चित रूप से उसके व्यवसाय बढ़ेंगे, उसकी कार्यदक्षता बढ़ेगी, उसकी क्रय शक्ति बढ़ेगी, ये हम कहना चाहेंगे।
फिलहाल तो फग्गन सिंह कुलस्ते की चर्चा होगी, तो किस तरह से कितने बार वो यहाँ पर दर्शन देते हैं mandla में, कितनी उनकी आम लोगों से कनेक्टिविटी है?
देखिए, शीर्ष, कोई भी सत्ताधारी पार्टी का शीर्ष नेतृत्व जो है सर्वे कराता है, वो कराता है, उनके सर्वे क्या कहते हैं, परंतु हम ये जानते हैं कि आम पब्लिक में उनके प्रति बिल्कुल भी रुझान नहीं है, क्योंकि जो भी योजनाएं यहाँ पे आई हैं केंद्र शासन द्वारा दी गई हुई योजनाएं हैं, उनकी खुद की कोई योजनाएं नहीं, जैसी कांग्रेस वालों ने बताया, बिल्कुल सत्य है ये चीज। अब यहाँ पे अपन स्वास्थ्य की व्यवस्था करें, स्वास्थ्य आज भी mandla जिले का डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल सिर्फ रेफरल सेंटर है, ना यहाँ पे मेजर ऑपरेशन के लिए कोई डॉक्टर्स हैं, ना उतने स्किल्ड हैं डॉक्टर कि उनको मेजर ऑपरेशन किए जाए। आज यहाँ पर रोज हाईवे पे कितनी दुर्घटनाएं हो रही हैं अपन देख रहे हैं, कोई ट्रामा यूनिट नहीं है यहाँ पे, अगर है डायलिसिस का सेंटर है, इसके बाद भी लोग भाग रहे हैं बाहर, तो बंद पड़ी है, सिटी स्कैन मशीन पड़ी बंद, लगभग लगभग बंदी जैसी हालत है।
डायलिसिस मशीन बंद पड़ी है।
यहाँ पे एमआरआई के लिए एक वो किया गया था, एमआरआई नाम का कहाँ चला गया पता नहीं।
एक और बात जो मैं जानना चाहता हूं, आदिवासी अंचल की बात करते हैं, शहरी क्षेत्र के अलावा थोड़ा अंदर जाते हैं, स्कूल में शिक्षा की व्यवस्था और अस्पतालों में स्वास्थ्य की व्यवस्था, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों की क्या हालत है वहां पर?
सर, जिस प्रकार से देखा जाए mandla जिला आदिवासी बहुल्य जिला है और जो केंद्र सरकार की जो व्यवस्था है वह व्यवस्था शायद हमारे दूर दराज के ग्रामीण अंचलों के तमाम इलाकों में शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार की व्यवस्था चरमराई हुई है, क्योंकि यहाँ के जो तत्कालीन सत्ताधारी, जो बड़े बड़े दिग्गज अपने आप को विकास के महानेता समझते हैं, परंतु आज भी हमने छोटे छोटे आंदोलन करके यहाँ की प्रशासन को और इस देश की केंद्र सरकार को और मध्य प्रदेश सरकार को तमाम प्रकार की ज्ञापनें हमने दिए हैं। और आज भी mandla जिले की नौ विकास खंडों में हमने जमीनी स्तर से काम किया है और हमने देखा है, आज भी यहाँ की अंदर की रोडें देखेंगे, आज तक भारत देश आजादी के पचहत्तरवां साल ये चल रहा है। लोग यहाँ पे विकास के नाम से गांव-गांव में जाकर के हमारे दबे कुचले समाज से वोट तो लेते हैं, परंतु उनकी ऐसी दयनीय स्थिति है, गांव में जाकर के देखेंगे बारिश के समय में छोटे छोटे बच्चे स्कूल नहीं जा पाते। और तो और वहां की स्कूलें, प्राथमिक शाला स्कूलें चरमराई हुई है, गिर रही हैं। अभी तत्काल में भी सिझोरा अंजनी में एक बच्चा का मृत्यु हो गया, वहां की बजट निकल गई, कागजों में बन चुका, परंतु यहाँ के नेता मंत्री खामोश हैं। ये सबसे बड़ी दयनीय स्थिति है mandla के लिए और स्वास्थ्य के लिए। स्वास्थ्य में हमने हॉस्पिटल में भी कई बार गए, अभी जैसे दादाजी ने बोले, कि यहाँ पे ऑपरेशन में दिक्कत है, बहुत सारी ऐसी है। हमारे आदिवासी वहां पे प्रमुख हैं डॉक्टर साहब, मैं उनका नाम भी बताना चाहूंगा, सम्मानीय डॉक्टर विजय धुर्वे जी। हम खुद जाते हैं, देखते हैं। अभी बीच में फिर जिस दिन लास्ट नामांकन था उस दिन मैंने नाइट में गया, वहां देखा दो एक्सीडेंट केस था, उनको ऑपरेशन के लिए जबलपुर भेजाया गया और वो केस थी झिरिया की, एक व्यक्ति का मृत्यु हो गई। ये बड़ी सबसे बड़ा दुखदाई व्यवस्था है यहाँ की।
महिलाओं को लेकर जानने की कोशिश करेंगे, महिलाओं के लिए कितना व्यवस्थित है mandla लोकसभा क्षेत्र, कितनी उनको यहाँ पर जो है व्यवस्थाएं मिलती हैं, सुरक्षा मिलती है, रोजगार मिलता है, शिक्षा के लिए कितनी बेहतर स्थिति है?
मैं आप जो बूझ रहे हैं, आपके मीडिया के माध्यम से मैं बताना चाहती हूँ महिलाओं के बारे में और बच्चों के बारे में। सबसे पहले तो हमारी नींव होती है तैयार गांव के स्कूलों से। गांव के स्कूलों की स्थिति ऐसी है, सरकारी स्कूलों की ऐसी स्थिति है कि एक से पांच तक में प्राथमिक शाला जिनको कहते हैं, हमारे समय में अगल कन्या शाला लगता था प्राथमिक और अगल प्राथमिक शाला बच्चों का लगता था। आज की स्थिति ये है कि एक से पांच तक में अपन बच्चे खोजेंगे तो मुश्किल से चालीस, पैंतीस, सत्ताईस बच्चा मिलेंगे स्कूल में एक से पांच तक में। तो आप मेरे को बताइए कि ऐसी स्थिति में जहां इतना अच्छा शिक्षा प्राप्त मिल रही है और इतने अच्छे भारी जनसंख्या से बच्चे शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं, तो फिर आगे की जनसंख्या है, आगे की आबादी कैसे मजबूत होगी, आप ये बताइए। दूसरी बात मैं किसानों के बारे में बता रहा हूँ, मेरे भाई साहब बोले किसानों के बारे में, क्रेडिट कार्ड के बारे में, मैं किसानों के बारे में बता रही हूँ। अभी आने वाले चुनाव में इनने सत्ताईस सौ रुपया गेहूं, इकतीस सौ रुपया धान कह के लोगों को छला, लोगों की वोट लिया गया। फिर इनने किसकी धान खरीदे इकतीस सौ रुपया में? अभी गेहूं का निर्धारित रेट हो गया तय अपने सरकारी रेट से बाईस सौ पचहत्तर रुपया, तो कहाँ है सत्ताईस सौ रुपया? आप बताइए। बाईस सौ पचहत्तर रुपया निर्धारित रेट है। तो इस इस प्रकार से जो सत्ता पक्ष है, हमारी सरकार है, वो ऐसा छलावा कर रही है लोगों के साथ।
जी मैं आता हूं, क्योंकि इतने सारे सवाल हो गए हैं कि जवाब की फहरिस्त भी बड़ी लंबी होगी, लेकिन लगा इतना यहां से वहां तक के जैसे कि विकास के संदर्भ में भी मैं कह सकता हूं इंतहा हो गई इंतजार की। तो हर बार कार्यक्रम करने आता हूं, हर बार मुझे बोला जाता है कि अब टेंडर हो गया, अब बन जाएगी। मेडिकल कॉलेज के बारे में अब टेंडर हो गया, अब बन जाएगा। मेरी ये समझ में नहीं आता कि वो टेंडर कब होता है और टेंडर होने के बाद में फिर कहाँ अटक जाता है, किस जगह पे अटक जाता है, कितनी मुश्किलें जाती। और ये इंतजार इतने सारे लोगों का, ये विपक्ष की बात नहीं कर रहा, आम लोगों का, आम जनता का ये इंतजार कभी खत्म होगा या नहीं होगा?
बहुत जल्दी खत्म होने वाला है। आप जो अभी हमारे साथियों ने इल्जाम लगाया सरकार के ऊपर या कुलस्ते जी के ऊपर, तो मैं इनसे कहना चाहूंगा कि अधूरी जानकारी लेके या कमरे में बैठ के किसी के ऊपर इल्जाम लगा के जनता को भ्रमित करने का काम न करें। अगर आप सामाजिक क्षेत्र में काम करने निकले हैं तो अपनी जवाबदारी समझें। आप कह रहे हो डायलिसिस मशीन बंद है, आप अभी जाके देखो चार डायलिसिस मशीन चालू है, पांचवी डायलिसिस मशीन जो इन्फेक्टेड केस होते हैं, जिनको हेपेटाइटिस बी की बीमारी होती है, उसकी हमने मांग की है और एक डेढ़ महीने के अंदर वो मशीन चालू होने वाली है। डायलिसिस मशीन नैनपुर में प्रोजेक्ट बन के तैयार है, हॉस्पिटल में चालू होने वाला है।
इतना सारा यहाँ पे आरोप प्रत्यारोप चल रहे हैं, मुझे ये बताइए कि आरोपों में ज्यादा दम है या दावों में ज्यादा दम है?
आरोप जो है वो सही लग रहे हैं। हम लोग पिछले जो हैं इतने दिनों से देख रहे हैं, बस आश्वासन भर मिलता है कि बस ये चालू होने वाला है, वो चालू होने वाला है, लेकिन चालू कुछ नहीं होता। अभी भाई साहब आश्वासन ही दे रहे हैं, अभी गड्ढा हो रहा है, वो बता रहे हैं कॉलेज बन रहा है, गड्ढा ही बार हो रहा है, अभी जाके देख लो आप। और आप, आप mandla जबलपुर रोड की बात करते हैं भाई साहब, आप अभी आए होंगे वहां से, अस्सी से ऊपर अगर आपकी गाड़ी जाएगी तो पूरे हिचकोले मारते जाएगी। mandla का लाजवाब हाईवे मिला है, बहुत लाजवाब हाईवे है mandla के अंदर, पूरे मतलब अपन कहें तो पूरे इंडिया के अंदर सबसे लाजवाब अगर हाईवे फ-, बनाया है तो कुलस्ते जी ने बनाया है, बहुत शानदार बनाया है।
भाई साहब, आपके पास इसलिए आना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा मामला गड़बड़ लग रहा है। कितना आपको लग रहा है कि ये जो मुस्कुराहट है ये जनता के साथ में भी, जनता भी इतनी मुस्कुरा रही है जितना आप?
नहीं, काम तो हो रहे हैं, लेकिन जिस गति से होना चाहिए उस गति से नहीं हो रहे हैं।
वापस मैं आपके पास आता हूं। भाई साहब, ऐसा है कि सांसद जी, मंत्री जी उनके थे, विधायकों को तो आपके खूब जितवाया, विधायक इतने कमजोर थे, विधायक तब भी जीते जब आपकी सरकार बनी, तब क्या कर लिया आप लोगों ने?
ये चीज ऐसा है कि जब कमलनाथ जी की सरकार बनी थी, मैं आपके कार्यक्रम में पिछली बार भी लेटर दिखाया था, अभी बोलेंगे तो अभी भी उपलब्ध करवाऊंगा। माननीय कमलनाथ जी की सरकार के दौरान ही जो बात होती है कि मेडिकल कॉलेज स्वीकृत हुआ, 325 करोड़ रुपए का वो मेडिकल कॉलेज स्वीकृत हुआ था, कमलनाथ जी की सरकार में ही हुआ था। तो करवाने वाले कौन थे? हमारे यहाँ के जनप्रतिनिधि थे। दूसरी बात, ये जो बात हो रही है कि अभी जो बोल रहे हैं खड्डे खोदे जा रहे हैं, मैं आपको बता रहा हूँ 75 करोड़ का आवंटन कम है उसमें। जो ये बता रहे हैं जो वहां पत्थर लगा हुआ, जाके देखोगे तो 325 करोड़ से 75 करोड़ कम करके इनने एक वहां पत्थर लगा दिया, उसका भूमि पूजन कर दिया। कांग्रेस की सरकार जब भी रही है, व्यापक सोच के साथ में कांग्रेस की सरकार ने काम करा है, बदलाखोरी की नीति से हमारे लोगों ने कभी काम नहीं करा है। ये चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ।
जी भाई साहब, वैसे आप देखेंगे तो कितने साधन है, आपके हाथ पे भी जय श्री राम लिखा है, ये वोट देते टाइम राम याद आएंगे या विकास?
नहीं नहीं नहीं, मैं अभी अयोध्या गया था, राम भक्त हूँ, पंडित हूँ, तो जय श्री राम लिखा है, बाकी कोई पार्टी विशेष से नहीं है। मैं एक सामाजिक कार्यकर्ता हूँ। जहां तक अगर mandla जिले की विकास की अगर बात करें तो भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ चुका है mandla जिला।
mandla में बहुत सारी ऐतिहासिक धरोहरें हैं, रानी दुर्गावती के संदर्भ में बात करें, मंदिर के संदर्भ में बात करें, किलों के संदर्भ में बात करें, वहां की स्थिति क्या है?
सर, अठारह की क्रांति के बाद mandla में जो लोकतांत्रिक व्यवस्था स्थापित हुआ या पूरे देश के अंदर में, जिस प्रकार से गोंडवाना साम्राज्य और गोंडवाना की राजधानी के नाम से mandla जाना जाता है, परंतु आप देखेंगे सागर की गोंडवाना कालीन किला, छिंदवाड़ा की गोंडवाना कालीन किला और हमारे रायसेन की गोंडवाना कालीन किला, जो बजट आती है ट्राइबल सब प्लान की, इनकी जो धरोहरों को मरम्मत करने के लिए, परंतु कुछ आदिवासी अंचलों के ही आदिवासी ही नेता ऐसे जो दमनात्मक नीतियों के कारण आज भी हमारे mandla जिले के तमाम गोंडवाना कालीन धरोहर खंडहर पड़े हुए हैं।
चालीस हजार हेक्टेयर जमीन आज उन कॉर्पोरेट उनके हाथ में है, उनने कम से कम पूरी जमीन को तहस नहस कर दिया। आज हमारे यहाँ पानी पानी के लिए कुछ दस पंद्रह साल के बाद पानी पानी के लिए हो जाएंगे लोग। तो हमको जल जंगल जमीन के लिए सरकार एक सुरक्षा भी करता है और फिर कहता है कि एक तरफ से कटवाता भी है। अब आदिवासी लोग कहाँ जाएंगे, कैसे करेंगे? दूसरी कंडीशन सर कहना चाहूंगा, एक चीज और कहना चाहूंगा, हमारे यहाँ डोलामाइट इक्वल किस्म की मिलती है। हमारे मंत्री यहाँ के ट्रेन लगवा के सीधे रायपुर पहुंचवाते हैं, जबकि यहाँ पे रोजगार की व्यवस्था किया जा सकता है।
मैं यहीं से बैठे जितने लोग हैं सबसे व्यक्तिगत पूछना चाहूंगा कि क्या फग्गन सिंह कुलस्ते से आप रूबरू नहीं होते? क्या आपके सुख दुख में वो शामिल नहीं होते? देश का एकमात्र ऐसा नेता है जो सबसे ज्यादा, जो सब सबसे ज्यादा सफर करने वाला, अपने क्षेत्र में घूमने वाला, सबसे सहजता से उपलब्ध, सबसे सादगी और सरल नेता। भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है, सीवर लाइन का काम चालू हो गया, एक साल के अंदर पूरे नाले बंद हो जाएंगे, प्लांट चालू हो जाएगा।
आप लोगों ने क्यों रुकवा दिया भाई काम?
बिल्कुल गलत बात है, बिल्कुल गलत बात है। माननीय को मैं बताना चाहूंगा, ये सीवर लाइन का प्रोजेक्ट है। सीवर लाइन का प्रोजेक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट है। नरेंद्र मोदी जी के कोई माननीय दोस्त हैं, बहुत अच्छे पाइप बनाते हैं गुजरात में बैठ के। इनको तो कंपनी का नाम नहीं मालूम होगा, मैं बता दे रहा हूँ, जय वरुण इंफ्रास्ट्रक्चर, केवल पाइप मैन्युफैक्चरिंग करने वाली कंपनी है वो, उसको आपने पूरे सीवर लाइन डालने का काम रखा है। यही सीवर लाइन जय वरुणी आपको गुना में बनाते मिलेगी, यही आपको जबलपुर बनाते मिलेगी, क्योंकि वो पाइप मैन्युफैक्चरर है। सर, मेरे आरोप है, एक पाइप मैन्युफैक्चरर कंपनी को आपने उठा के पूरा निर्माण कार्य का ठेका दे दिया और अभी तो मोदी जी ने नई घोषणा कर दी है, अगले पांच साल में घर घर में गैस पहुंचा दूंगा बोले हैं। अब समझ जाओ कि जो रोड खुदी है इसको बनवाना मत भाइयों को, कि फिर खुदेगी, क्योंकि अब मोदी जी गैस लेकर के आने वाले हैं और वो भी कोई गुजराती भाई ही लेकर के आएगा। कांग्रेस की पार्टी ने जो जो योजना आई, निश्चित रूप से पूरे ग्राम पंचायत के लोगों को साथ में लेकर के और उसकी खुदाई का काम चालू करवाया। लेकिन चूंकि एक नॉन टेक्निकल व्यक्ति को भोपाल और दिल्ली के स्तर से एक टेंडर दे दिया गया, जैसा कि यहाँ पे जबलपुर mandla रोड का हाल हुआ था, वही सीवर लाइन का हाल हुआ, तो इसमें हमारी कोई गलती नहीं है।
चलिए एक बार वो दावा है उसके बारे में जान लेते हैं। कितने बार फग्गन सिंह जी रूबरू होते हैं लोगों से?
अब हम लोग तो रेलवे संघर्ष समिति के माध्यम से मिले हैं, लेकिन जवाब बहुत अच्छा देते हैं वो, जैसा कि हमारे भाई साहब ने भी बताया कि आप लोगों को ट्रेन की जरूरत क्या है, बोले ऐसा जवाब देते हैं।
जी जी। जी।
भाई साहब, mandla ब्रॉडगेज बन के तैयार हो गया था, ट्रेन चालू होते हम लोग वहां मुख्य प्रबंधक से भी उसके लिए हम लोग भूख हड़ताल किए, पदयात्राएं की, अनशन किया, सब किया। और जब कुलस्ते जी वहां पर जब हम डीआरएम से मिलने गए तो उन्होंने बोला कि अगर आपके सांसद कुलस्ते जी चाहें तो एक हफ्ते में रोड चालू हो जाएगी। हम लोग हम लोग मिलने गए थे सब लोग, तो हम इनसे रूबरू होने जब गए तो सर्किट हाउस में, तो इनका जवाब था, आठ दस लोग सामने गए हुए थे, आप कुर्सी में बैठे हुए टेबल पर दोनों पैर लंबे करके बोले काय मरे जा रहे हो रे, हो तो जाए चालू। ये जवाब था हमारे सांसद का।
परिवर्तन बहुत जरूरी है। मैंने किसी पार्टी के हित में उन अगेंस्ट हूं। परिवर्तन है और आगे का रोड मैप और इस पे क्या कार्य प्रगति होगी कि जो आप घोषणाएं कर रहे हैं उसकी आलोचना तो देखिए। इन्होंने अभी सवाल किया हमारे भल्लावी जी ने कि 40 बार व्यापारी वर्ग जबलपुर जाता है, 40 बार आरोप प्रत्यारोप लगते हैं। इन पीड़ाओं, जो पीड़ा जनता को है, क्या उसकी समस्या आप समझेंगे कि नहीं समझेंगे कि बस ऐसे आरोप प्रत्यारोप लगेंगे?
बिल्कुल, एक बार ये इस सवाल का जवाब चूंकि आप लोगों से भी संबंधित है, ये परिसीमन का क्या खेल है? इस जादू में क्या कहते हैं, बताया जा रहा है कि आदिवासी वोट बैंक के चलते कुछ खेल होता है या आदिवासी नेता ऐसा परिसीमन करवा लेता है।
एक चीज मैं कहना चाहूंगा, जिस प्रकार से अभी माननीय फग्गन सिंह कुलस्ते जो सांसद रहे हैं, नेता तो बहुत अच्छे हैं, नेता इतना अच्छे हैं कि जहां बुलाओ वहां जाएंगे, बट बात ये चीज अगर आप उनको जो काम बताएंगे वो नहीं करेंगे।
काफी काफी बड़े और मल्टीनेशनल कंपनियों के ब्रांड लगे हैं।
मेरे देखिए, ये बहुत बुरे तरीके से मेडिकल कॉलेज में भारतीय जनता पार्टी एक्सपोज हो चुकी है। मैं एक दूसरा विषय की बात करना चाहूंगा आपसे, क्योंकि mandla के लिए जरूरी है। मैं हमारे यहाँ पे, और अभी तो पंद्रह से बीस सालों से भाजपा की सरकार है, चौथा टर्म चल रहा है, सबसे ज्यादा एनजीओ भी भारतीय जनता पार्टी के लोगों के हैं यहाँ पे। मैं इनसे पूछना चाहता हूँ, माननीय जब केंद्रीय मंत्री स्वास्थ्य राज्य मंत्री थे तब तो वो सैंक्शन हुआ नहीं, अब कह रहे हैं कि इन्होंने करवाया जब उनका मंत्रालय चला गया, अभी वो इस्पात राज्य मंत्री हैं। एक बहुत अच्छी चीज है मित्रों, इस बात को समझो आप, इस्पात राज्य मंत्रालय के अंदर एक सीएसआर फंड होता है। सीएसआर फंड में पर्यावरण को लेकर के और बाकी चीजों में माननीय से मैं पूछना चाहता हूं, आप उनके सांसद प्रतिनिधि भी रहे हो, कि हमारे mandla के जो छोटे छोटे एनजीओ हैं, महिलाओं ने बना रखे हैं, पर्यावरणविदों ने बना रखे हैं, युवाओं ने बना रखे हैं, क्या आप किसी प्रकार के सीएसआर का फंड इन पांच सालों में उनको दिलवा पाए तो कृपया कर प्लीज बताएं हमको।
जी, कितने जो है इस्पात इंडस्ट्री से रिलेटेड इंडस्ट्रीज ने सीएसआर जो है इधर डोनेट किया है?
सबसे महत्वपूर्ण आपको बताऊंगा मैं, और जनता को भी मालूम होना चाहिए, कोरोना काल में जब जिला चिकित्सालय में लोग जान दे रहे थे, दम तोड़ रहे थे, उस समय इसी मंत्रालय ने ऑक्सीजन प्लांट जिसकी क्षमता, अरे क्या बात कर रहे हो आप, जो स-, जो हकीकत है उसको सुनो ना, जो, जो सही बात है उसको सुनने की ताकत रखो आप। ऑक्सीजन प्लांट लगाया, हमारे जितने भी बेड हैं उसमें ऑक्सीजन सप्लाई चालू हुई, नैनपुर में ऑक्सीजन प्लांट लगाया, ये सीएसआर फंड की बात कर रहा हूं मैं। इसके अलावा आप कान्हा नेशनल पार्क, पार्क में जाके देखें, म्यूजियम बनाने का काम, बिछिया में जाके देखें आप, कोदो कुटकी का प्रोजेक्ट डालना, ये सब सीएसआर फंड से है। और ऐसे दसों उदाहरण मैं दे सकता हूं माननीय कुलस्ते जी के प्रयास का।
जी जी भाई साहब, सवाल।
mandla लोकसभा से 16 प्रत्याशियों ने नामांकन दाखिल किया है और मेरा ऐसा मानना है कि उनके प्रतिनिधि यहाँ पे खड़े हुए, मतलब वो प्रत्याशी सामने आज हमारे बीच में हैं। मैं ये आपके माध्यम से मैं सभी प्रत्याशियों से ये जानना चाहता हूँ कि क्या mandla में छठी अनुसूची लागू होनी चाहिए?
ठीक है, पहले आपसे जान लेते हैं आप। हाँ जी जी,
वो छठी अनुसूची की बात अलग है। आ, आप देखिए, सुनिए सुनिए,
नहीं थोड़ा सा पहले इस सवाल का जवाब दे दीजिए ना पहले, जनता का सवाल है, मेरा नहीं।
देखिए छठी अनुसूची का जैसे जहाँ तक सवाल है, जो जन सामान्य की मांग रहे, जो बहुमत से पारित हो, वो चीज मानी जाए।
आपका स्टैंड क्या है आपकी पार्टी का?
देखिए हमारी पार्टी तो ये चलती बहुजन हिताय बहु।
पहले तो आप अपनी स्थिति देखो, आप आए कहाँ से हो। यहाँ के जो लोग हो, जो भोले भाले आदिवासी लोग, उनको आप करके एक mandla जन, भाई आपकी जनसंख्या बढ़ गई। दूसरा छठी अनुसूची सर, छठी अनुसूची हो ही नहीं सकती सर यहाँ पे, इसलिए नहीं होगा। छठी अनुसूची इसलिए नहीं हो सकता भाई, हम भी थोड़े बहुत संविधान पढ़े हैं, ऐसा नहीं कि हम छठी, छठी अनुसूची ली कम से कम नहीं तो 80 से 90% होना चाहिए सर।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं भाई यही बात कहता हूँ।
जी आपका क्या स्टैंड है कांग्रेस का?
यहाँ पे आपने बहुत अच्छा, मैं बहुत धन्यवाद देता हूं इन साथी को। एक आदिवासी होने के बाद में आज इनने भारतीय जनता पार्टी का जो पूरा झूठ फैलाया जा रहा है पिछली विधानसभा से, उसको खत्म करने का इन्होंने काम किया है। कांग्रेस पार्टी का जो स्टैंड था उसको मैं पुनः दोहरा दे रहा हूं। जिन जेलों में जो हमारे नेताओं ने बोला है, जो अस्सी परसेंट से ऊपर जहां पर पे ट्राइबल पॉपुलेशन है, वहां पे ऑन डिमांड एक प्रस्ताव भेजने की बात है, जिसको स्वीकृत करना एवं ना करना यह पूर्णतया केंद्र सरकार का विषय है। भारतीय जनता पार्टी के लोग, ये संविधान में लिखा हुआ है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के लोग लोगों को डराते हैं कि कांग्रेस आएगी तो यहाँ छठी अनुसूची लग जाएगी, यहाँ छठी अनुसूची लग जाएगी।
बीजेपी का क्या स्टैंड है?
देखिए, हम आदिवासियों की केवल विकास की बात करते आ रहे हैं और हम, और हम निरंतर आदिवासियों के साथ काम कर रहे हैं। mandla में पिछले 100 सालों का इतिहास है।
जी आप तो बोलिए।
देखिए, आदिवासी हमारा गर्व है, आदिवासियों के साथ हम अपना पूरा जीवन यापन करते हैं। आ-, आप, आप आदिवासी, आदिवासियों का जो हमने
mandla का रेशो है उनचास परसेंट जनरल है तो इक्यावन परसेंट आदिवासी है, बस यही है और कुछ नहीं है। और जहाँ तक मोदी सरकार की बात है, आज नौकरी मांग रहे हैं युवा तो कह देते हैं कि अभी तो अयोध्या झांकी है, काशी मथुरा बाकी है। बेरोजगार लोग कहाँ जाएँगे? दूसरी बात, शिक्षा नहीं है।
2022 में बोला बोला गया था कि 2022 तक के प्रत्येक व्यक्ति के सर पे छत होगा। कहां है छत? छत है ही नहीं। गलत बात, गलत बात, गलत, गलत बात, गलत बात।
चलिए, चूंकि समय का अभाव है और अब हम अंतिम पड़ाव पर हैं, तो यहाँ की जरूरतें समझ लेते हैं, आवश्यकताएं समझ लेते हैं। सर, सर समय का अभाव है, मुझे ये बताइए mandla को आम आदमी पार्टी क्या देना चाहती है? कोई मॉडल है आपके पास में?
सबसे बड़ी बात यह है सर कि हम अभी तक ये देखते हैं कि mandla जिले को आज भी पिछड़े, mandla जिले को आज के नक्शे, देश के नक्शे में आज भी पिछड़ा माना जा रहा है। ये पिछड़ा माना जाना जो सत्ताधारी है, राजनीतिक पार्टी है, शासन प्रशासन है, इनकी अकर्मण्यता है जो आज भी mandla जिले को पिछड़े वर्ग की श्रेणी में लाया गया है देश की। बस इसके बाद आपने सब देख लिया,
क्या, क्या होना चाहिए mandla में, कौन कौन सी आवश्यकताएं बड़ी?
सबसे बड़ी आवश्यकता की अब mandla को चाहे सत्ताधारी हो चाहे विपक्ष हो या कोई भी हो, अति पिछड़ा कहना बंद कर दिया है, बस
बंद होना चाहिए। नहीं
क्या आवश्यकताएं, क्या है विकास का मॉडल, यहाँ पे क्या होना चाहिए?
बहुत अपमान हो गया, अति पिछड़ा कहना बंद कर।
आज mandla, mandla में, mandla आज देश आजादी के बाद भी औद्योगिक क्षेत्र से पिछड़ा हुआ है और यहाँ की जो पलायन है, पलायन रोकनी, रोकने की हम सबसे बड़ी मुद्दा रखेंगे, क्योंकि हमेशा आदिवासी आदिवासी की बात करती है आज की जो सत्ताधारी सरकार है, तो हम उनसे यही अपील करते हैं कि आप यहाँ के सबसे पहले पलायन रोकें और औद्योगिक क्षेत्र यहाँ पे बढ़ा कर दें।
जी क्या जी
सर मैं ये कहना चाहूंगा, ये पांचवें अनुसूची, छठवें अनुसूची,
सर, उस पे नहीं, अब तो आप ये बताइए आप क्या करवाएंगे,
कहना ना कहना ये छोड़ के कोई अच्छा नेतृत्व करने वाले व्यक्ति को लेके आए, तब जाके एक।
क्या है विकास का मॉडल,
विकास का मॉडल ये है, बहुत अच्छी स्वास्थ्य की व्यवस्था, सामाजिक सौहार्द, शिक्षा की व्यवस्था और रोजगार, युवाओं के हाथ में रोजगार, महिलाओं को सुरक्षा, किसान के हाथ में उनकी उपज का सही दाम, ये हमारा mandla का विकास का मॉडल है।
क्या है आपके पास विकास का मॉडल, फ्यूचर प्लान?
देखिए, हमारे साथ हमारी मोदी जी की सरकार की योजनाएं हैं जिससे mandla की तस्वीर बदल रही है। अक्षरशः एक एक हितग्राहियों को उसका लाभ मिले। समाज के हर वर्ग, चाहे गरीब हो, चाहे मजदूर हो, चाहे महिला हो, चाहे किसान हो, चाहे बच्चे हो, चाहे दिव्यांग हो, चाहे वृद्ध हो, सबके लिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार मध्य प्रदेश की और केंद्र की सरकार ने योजना बनाई है। उन योजनाओं को अक्षरशः पालन कराना ये हमारी जवाबदारी है, नैतिक जवाबदारी है और उससे mandla की तस्वीर बदलेगी। रहा अगर एक विषय, तो मुख्य रूप से हम mandla को स्वास्थ्य क्षेत्र में आगे ले जाना चाहते हैं और वो हम लेके जा रहे हैं, उसका काम हमने शुरू कर दिया है।
बदलते हुए वक्त के साथ ये सियासी अंदाज भी बदलना होगा। ना आवाज है ना धुन, ये टूटा हुआ साज बदलना होगा। दरअसल mandla की तासीर ही ऐसी हो गई है कि यहाँ पर वादे तो होते हैं, काम नहीं होते। मुस्कुराहट दिखाई तो जाती है पर अंदर होती नहीं है। दरअसल हम बात करें तो दृढ़ इच्छा शक्ति की कमी यहाँ के राजनीतिक प्रतिनिधियों में लगातार रही है, चाहे वो सांसद रहे हों, चाहे विधायक, चाहे वो भाजपा के रहे हों या कांग्रेस के। उम्मीद है इस बार जो भी जीतेगा वो अपनी इच्छा शक्ति को इतना मजबूत रखेगा कि जो कहेगा वो करेगा। इसी उम्मीद के साथ मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार, धन्यवाद।